देखिए, आज 29 जून है और जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्र कार्यकारिणी की जो बैठक है वो दिल्ली में शुरू हो चुकी है। nitish kumar, पार्टी के तमाम सांसद, तमाम विधायक, तमाम पदाधिकारी सभी लोग दिल्ली में पहुंचे हुए हैं और आज का दिन बेहद खास जनता दल यूनाइटेड और बिहार की राजनीति के लिए माना जा रहा है। कई दिनों से कई तरह के कयास लगाए जा रहे थे, कहा जा रहा था कि nitish kumar आज कुछ बड़ा फैसला ले सकते हैं और ये बात अब सही होते हुए दिख रहा है। जो खबरें निकलकर दिल्ली से आ रही हैं उसके मुताबिक nitish kumar जो हैं वो पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और कार्यकारिणी अध्यक्ष दोनों के पद पर नए चेहरे लाने जा रहे हैं। जी हाँ, अगर बात करें नेशनल प्रेसिडेंट की यानी राष्ट्रीय अध्यक्ष की, तो Sanjay Jha का नाम बड़ी प्रमुखता से चल रहा है। प्रमुखता से नहीं, यूं कहिए कि वो नाम लगभग फाइनल कर लिया गया है कि Sanjay Jha जो है वो JDU के अगले राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने बनने जा रहे हैं। देखिए, पार्टी का सबसे बड़ा पद होता है, काफी बड़ा प्रोटोकॉल मिल सकता है Sanjay Jha को। तो आप समझिए इस बात को, nitish kumar इस बार एक ब्राह्मण चेहरा पर दाव लगाने जा रहे हैं, वो चेहरा Sanjay Jha हैं। Sanjay Jha जो सबसे विश्वसनीय नेताओं में शामिल रहे nitish kumar के, पार्टी में करीब दो दशक से nitish kumar के साथ रहे हैं और मतलब विधायक रहे, एमएलसी रहे और उसके साथ ही साथ मंत्रालय उन्होंने संभाला है बिहार कैबिनेट का। और जब राज्यसभा के वो सदस्य बनाए गए उसके बाद इस बात पर कयास था, चर्चा हो रही थी कि मोदी मंत्रिमंडल में Sanjay Jha को जगह मिल सकता है। लेकिन जब मंत्रिमंडल तय हुआ और रामनाथ ठाकुर के साथ ललन सिंह का नाम अनाउंस हुआ, उससे उसके बाद से ही ये चर्चा बहुत तेज हो गई कि आखिर Sanjay Jha को लेकर nitish kumar क्या सोच रहे हैं, Sanjay Jha पार्टी में अब किस भूमिका में दिखेंगे। तो सबसे बड़ी भूमिका जो राष्ट्रीय अध्यक्ष की होती है उस पद पर नवाजित होने जा रहे हैं Sanjay Jha. कार्यकारिणी अध्यक्ष की बात करें तो मनीष वर्मा के नाम पर काफी चर्चा है। मनीष वर्मा पूर्व ब्यूरोक्रेट रहे हैं, उड़ीसा के कई जिलों में डीएम रहे हैं। जब बिहार उनका ट्रांसफर हुआ तो पूर्णिया से लेकर पटना तक वो डीएम रहे। इसके अलावा कई पदों पर सचिव रहे हैं। वो मनीष वर्मा जो है बीते दो सालों से nitish kumar के मुख्य सलाहकार और पार्टी में पर्दे के पीछे से JDU को मजबूत करने में लगातार लगे हुए हैं। तो उन मनीष वर्मा को कार्यकारिणी अध्यक्ष nitish kumar बना सकते हैं। मनीष वर्मा कुर्मी जाति से आते हैं। इसके साथ ही साथ आपको बताएं कि नालंदा के रहने वाले हैं, nitish kumar के बड़ा दुलरुआ में से मतलब शामिल हो गए हैं। अगर उनके सोशल मीडिया के पेज को देखें तो वहां पर हर दिन कोई ना कोई एक्टिविटी आपको दिखेगा। इसका मतलब मनीष वर्मा पार्टी के लिए काम कर रहे हैं। नालंदा से उनके चुनाव लड़ने की भी चर्चा थी, लेकिन nitish kumar ने कोई एक्सपेरिमेंट नहीं किया और जो तीन बार सांसद रहे कौशलेंद्र कुमार, उनको ही टिकट दिया। nitish kumar का वो एक्सपेरिमेंट सफल भी हुआ, लेकिन अब मनीष वर्मा को बड़ी जिम्मेदारी जो है वो पार्टी देने जा रही है। तो देखिए, बैठक जो है वो शुरू हो चुकी है। अब nitish kumar के ऊपर है कि आज क्या-क्या फैसला लिया जाएगा, लेकिन ये खबर निकलकर सामने आ रही है, सूत्र बता रहे हैं कि Sanjay Jha के नाम पर आज मुहर लगना लगभग तय है। फिलहाल इस खबर में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।